Everyone, Kavita Higher Edu.Classes में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। स्टूडेंट, अभी बहुत सारे यूनिवर्सिटी के PhD entrance के एग्ज़ाम होने वाले हैं, जैसे कि 19 फरवरी को अभी जामिया मिलिया इस्लामिया के PhD entrance के एग्ज़ाम होने वाले हैं। तो अभी मैं इस वीडियो में जो pyq आपको शेयर कर रही हूँ, ये एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी की pyq है। इससे आपको अपने प्रिपरेशन में काफ़ी हेल्प होगी। इससे आप अपनी स्ट्रेटजी बना पाएंगे, अपने प्रिपरेशन को अच्छे से कर पाएंगे। तो क्योंकि सभी यूनिवर्सिटी की PhD entrance exam की सिलेबस लगभग सेम है, तो इससे आपको आइडिया लगेगा कि आपको आपके एग्ज़ाम में किस तरह के क्वेश्चन आने वाले हैं। तो इसको लास्ट तक ज़रूर देखें और इस वीडियो में जो इसके अलावा मैं नेक्स्ट वीडियो में भी pyq share करूँगी, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको इमीडिएट नोटिफिकेशन मिले और आप सारे क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व कर पाएँ, उसको देख पाएँ और अपने उसके बेनिफिट्स को ले पाएँ। स्टूडेंट, ये क्वेश्चन आपके यूनि-, यूनिट 9 के हैं। Who is the considered to be the father of six sigma? Six sigma के जनक किसे कहा जाता है, फादर किसे कहा जाता है, ये क्वेश्चन है। तागुची, डेमिंग, क्रॉस्बी या will Smith. ये आपको बताना है कि इसमें सिक्स सिग्मा के फादर कौन है। काफ़ी इजी फैक्ट, फैक्चुअल क्वेश्चन है इसमें। नेक्स्ट है the three stages of the changes processor. Changes process जो आपने पढ़ा है उसमें से थ्री स्टेजेस कौन कौन है उसको स्टेज में बताना है, स्टेप बाय स्टेप कौन क्या होता है। Unfreezing, changing and refreezing, changing, unfreezing and refreezing, changing, refreezing, unfreezing या रिफ्रीजिंग, चेंजिंग एंड इनफ्रीजिंग। इसमें आपको स्टेप बाय स्टेप बताना है कि कौन सा होगा इसमें करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है the approach followed of computer assist drill. ये यूनिट 8 के क्वेश्चन है। बिहेवियरिस्ट, कॉग्निटिविस्ट, कंस्ट्रक्टिविस्ट या कॉग्निटिविस्ट या एंड दोनों, बोथ। इसमें क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि इसमें क्या होगा, व्यवहारवादी होगा, संज्ञानवादी होगा, रचनावादी होगा या फोर्थ में संज्ञानवादी और रचनावादी दोनों होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी आपके यूनिट नाइन एट से है, ये भी एजुकेशनल टेक्नोलॉजी के क्वेश्चन है। MOOC is an acronym for, इसमें आपको फुल, इसका फुल फॉर्म पूछा जा रहा है कि मूक का फुल फॉर्म क्या होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये भी यूनिट 8 के हैं। As assistive technology is meant for those who have visual impairment, speech impairment, hearing impairment या ऑल ऑफ these. इसमें पूछा जा रहा है कि जो असिस्टिव, असिस्टिव टेक्नोलॉजी यूज होता है वो किन के लिए होता है, जो विजुअल इम्पेयरमेंट है उसके लिए, या स्पीच इम्पेयरमेंट है उसके लिए, या हेयरिंग इम्पेयरमेंट है उसके लिए, या सभी के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है An open educational resources O E R क्या है? Is not under copyrights, is under copyright but citing the author is optional, requires author's permission for use, is released under an open license. इसको आपका आंसर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, instructional design clarifies instructional objectives, objectives, teaching learning activity and assessment mechanism, objective and assessment mechanism, assessment and mechanism. इस चार ऑप्शन में आपको बताना है कि इंस्ट्रक्शन डिजाइन जो होता है वो किस लिए होता है, क्या उसको बताती है, ये उद्देश्य को बताती है, ऑब्जेक्टिव्स को बताती है, या ऑब्जेक्टिव्स उसके एक्टिविटीज़ और उसके, अ, असेसमेंट मैकेनिज्म को बताती है। थर्ड बोल रहा है कि ऑब्जेक्टिव और असेसमेंट मैकेनिज्म को बताती है, और फोर्थ बोल रहा है कि असेसमेंट मैकेनिज्म को बताती है। तो इसमें पूछ रहा है कि इंस्ट्रक्शनल डिजाइन जो होती है वो क्या बताती है। ये भी आपके यूनिट 8 के क्वेश्चन है, एजुकेशनल टेक्नोलॉजी के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Gagne Gagne's 9 event of instruction begin with. Gagne के इंस्ट्रक्शन आप पढ़े होंगे तो उसमें ये क्वेश्चन है कि ये स्टार्ट किससे होता है, stimulating recall of prime prior learning से, या स्टेटिंग ऑब्जेक्टिव से, या गेनिंग अटेंशन से, या प्रेजेंट स्टिमुलस से। गैने के 9 इवेंट इंस्ट्रक्शन जो है वो कहाँ से स्टार्ट होता है, ये भी आपके यूनिट 9 के क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many disabilities are covered under right of person with disability act of 2016। ये क्वेश्चन आपके यूनिट 10 के हैं। इसमें आपको पूछा जा रहा है कि डिसेबिलिटी, पर्सन विद डिसेबिलिटी मतलब पीडब्ल्यूडी के जो है 2016 के अधिनियम के अकॉर्डिंग कितनी, कितनी अपंगताओं को, कितनी डिसेबिलिटीज़ को इसमें रखा गया है, 12, 7, 22 या 21। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेलन केयर केलर कौन थे? एक हेयरिंग इम्पेयरमेंट थे, विजुअल इम्पेयरमेंट थे, या बोथ, या लो विजन। इसमें से आपको बताना है कि हेलन केलर जो थे वो क्या थे। तो इस तरह के क्वेश्चन आपके आते हैं, इससे आपको आइडिया लगेगा कि PhD entrance के एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चन आते हैं। इसके अगले वीडियो में मैं कुछ और क्वेश्चन को शेयर करूंगी, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और चैनल पर बने रहें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि आपको इससे कितना बेनिफिट हुआ। ओके।